नमस्कार दोस्तों, YouTube channel में आपका स्वागत करते हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं नेटवर्क मार्केटिंग सबसे बड़ा अवसर। जी हाँ दोस्तों, पैसा कमाने का सबसे बड़ा अवसर है। अवसर की कहानियां तो आपने मीटिंग सेमिनार में बहुत सुना होगा, लेकिन आज जो हम अवसर की बात करने जा रहे हैं वो पैसा की कीमत की बात करने जा रहे हैं। इस वीडियो को अंतिम समय तक सुनेंगे तभी आपको समझ में आएगा। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे, ताकि नए नए वीडियो आप सभी के बीच में लेके आए। जी हाँ दोस्तों, हमने महसूस किया तब जाके ये वीडियो आप सभी के बीच में ला रहे हैं कि पैसा पास होता है तो पराया भी पास होता है, और पैसा पास नहीं होता है तो अपना भी पराया होता है। और इस पैसा के वजह से बीमारी और बीमारी के वजह से बेरोजगारी, इन दोनों की समस्या खत्म हो सकता है, सिर्फ पैसा की समस्या। और ये समस्या नेटवर्क मार्केटिंग से हो सकता है। इन सिस्टम को समझने के लिए आपको जानना पड़ेगा अवसर नेटवर्क मार्केटिंग सबसे बड़ा है। एक गरीब आदमी अमीर बन सकता है, उसके लिए कोई एजुकेशन नहीं, उसके लिए कोई पढ़ाई लिखाई कुछ भी जरूरत नहीं है। अनपढ़ गंवार भी बड़ा से बड़ा और रईस आदमी बन सकता है। नेटवर्क मार्केटिंग सबसे बड़ा अवसर। क्या आज घर में लूट पाट, चोरी डकैती, मार काट, लड़ाई झगड़ा का कारण है पैसा। और इस पैसा के कीमत को समझना पड़ेगा तो नेटवर्क मार्केटिंग के अवसर को समझना पड़ेगा। अगर आप इस अवसर को समझ गए तो आप भी कम पूंजी में सबसे अच्छा और जबरदस्त व्यापार नेटवर्क मार्केटिंग, इस सिस्टम को समझना पड़ेगा मेरे दोस्तों। और आज अगर आप इस सिस्टम को नहीं समझ पाए तो यह अवसर आपके हाथ से निकल जाएगा। एक बार इसी तरह घर में मियाँ बीबी में लॉकडाउन के वजह से बेरोजगारी और तंगी की हालत के चलते घर में आपस में मियाँ बीबी में लड़ाई होगी, तो उसके पति जो है सुबह सुबह जो है, गर्मी के सीजन में इसी तरह आप देख रहे हैं बगीचा है, ऐसे ही एक बगीचा था उसमें बैठा हुआ था। इसी दौरान एक ऋषि, एक ज्योतिष उसी रास्ते से गुजर रहे थे अपना कुछ सामान बर्तन वगैरह लेकर के। उसी दौरान उसने देखा कि उसके मुंह कान पूरा लटके हुए हैं, उसके जो है मायूसी चेहरा को देख के उसने सोचा आखिर इसका समस्या क्या है। उसने पूछा, भाई साहब आपका आ, क्या प्रॉब्लम है? उसने बोलो मत बोल यार, बहुत टेंशन में है। तो बोला वो तो आपकी चेहरे से शिकन से ही पता चल रहा है कि आपका बहुत ही प्रॉब्लम है, आपकी आ, आपके चेहरे से ही पता चल रहा है कि कुछ तो हुआ है। तो उसने बोला देख भाई, मैं तो एक राहगीर चलने वाला राही, एक ज्योतिष हूँ, हो सकता है तेरी समस्या एक बार देखने से पता चल जाए, एक बार हाथ दिखाना। उसने हाथ देखा और हाथ देखने के बाद में उसने देखा, उसने हाथ देखा और हाथ देखने के बाद बोला, भाई साहब आपके पास तो एक बहुत ही शानदार इनकम का साधन है और बहुत ही आने वाला अवसर, तुम्हारा बहुत बड़ा फ्यूचर है। तुम जिस प्लेटफॉर्म में हो वहां एक बहुत बड़ा अवसर आने वाला है।
तुम्हारे घर के आंगन में एक बहुत बड़ा कल सांप आएगा और उस सांप को यदि तुमने छू दिया तो रातों रात करोड़पति बन जाओगे, लेकिन तुम्हें उस सांप को छूना पड़ेगा। उसने बोला, पागल है, कुछ कर दिया तो? बोला, नहीं, एक तरह से ये अवसर है, इसे तुम अगर छू देते हो तो तुम्हारा ये भाग्य है जो एक तरह से चमत्कार के रूप में तुम्हारा उदय होगा। इतना सुनते उसके अंदर में एक जोश पैदा हो गया, जुनून पैदा हो गया। उसने सोचा ऐसा होगा। वहां से वो व्यक्ति सीधा एकदम जोश के साथ में घर वापस आता है। अंदर से दरवाजा बंद रहता है, उसकी बीवी अंदर से छिटकिनी बंद करके घर में रहती है, लेकिन ये जोश में इतना रहता है, वो बिना बीवी को चिल्लाए दरवाजा को एक लात मारता है, दरवाजा अंदर से खुल जाता है। बीवी अंदर से आके पूछती है, इतना पागल काहे हो रहे हैं, दरवाजा को लात काहे मार रहे हैं? तुम बहुत बोलती थी ना, आप रातों रात लाखपति बनने का समय आ गया है। बीबी बोलती है, दारू पी के आया है क्या? फिर से रात को पैसा नहीं था तेरे को, अभी तेरे को अमीर बनने का सूझ रहा है। ऐसे ही समझो, ये जोश में इतना रहता है। आप बोलो रातों रात लाखपति बनने वाले हैं। तुम बोलती थी ना पैसा पैसा, वो भी सोचती है उसकी बीवी, दारू पी के आया है, लॉटरी उटरी लगा है क्या, ये पागल उगल तो नहीं हो गया, रात भर में पैसा नहीं था, अभी बड़ा बड़ा बात कर रहा है। वो उसने बोला लॉटरी लगा है क्या जी, दारू पी क्या है क्या? उसने बोला तुम बातें बंद करो, कल से किधर घर चाहिए, किधर मकान चाहिए, कौन सा गाड़ी चाहिए, कौन सा बंगला चाहिए, तेरे को सब मिल जाएगा। बस रात भर में तू अपना नक्शा सब तैयार कर ले, तेरी इच्छाएं, तेरे ड्रीम, तेरे सपने सब लिख के डाल, सब तेरे को कल के बाद मिल जाएगा। उसकी बीवी भी सोचती है, अरे यार ये पागल उगल हो गया है क्या, कल तक तो ये पैसा के लिए लड़ाई कर रहा था, मुंह कान फुलाया हुआ था, आज ये रातों रात चमत्कार कैसे हो गया। उसकी बीवी भी सोचती हुआ क्या? बोला कल से मेरा भाग का दरवाजा खुलने वाला है। तो उसने बोला तो बताइए क्या है? कल घर के आंगन में बहुत बड़ा सांप आएगा, मेरा चमत्कारी का रास्ता ओपन करेगा। आज तो जितना बोलना है बोल ले, कल के बाद मेरा समय है। वो भी सोचता है देखते हैं इस पागल का भी क्या होने वाला है। उसके बाद सवेरे ये रात भर नहीं सोता है, आंख मलते मलते पूरा उठता है, चार बजे से खड़ा रहता है, देखते हैं कौन सा सांप आता है, अब देखते हैं कौन सा सांप आता है। अब वो चमत्कार तो होना ही वाला था, इसलिए सांप आता है, लेकिन सांप इतना बड़ा रहता है, क्योंकि अवसर भी बहुत बड़ा होता है। जितना बड़ा अवसर होगा उतना बड़ा तूफान लाता है। वैसी एक अवसर सांप था। सांप इतना बड़ा रहता है कि अगर वो सांस ले ले, यानी सांस ले ले कोई चीज तो वो अंदर चला जाए, वो आदमी सीधा उसके अंदर, इतना बड़ा सांप देख के वो आदमी का हार्ट फेल हो जाता है। वो सोचता है ज्योतिष उल्टा तो नहीं बता के गया था, ये लाखपति के जगह खाकपति बनने का रास्ता तो नहीं बता के गया था। अरे बाप रे बाप, जान है तो जान है। फिर भी उसने सोचा कुछ बोला है, काटेगा नहीं, चमत्कार है, एक बार छू के तो ट्राई करके देखें। वो अचानक प्रयास करता है, साहस करता है और उसके बाद हाथ डालता है। जैसे हाथ डालता है सांप बड़ा सा मुंह फाड़ता है। वैसे सोचता बाप रे बाप, जान है तो जहान है, बहुत पैसा कमा लेंगे। सांप धीरे धीरे उसके पैर के रास्तों से गुजरते चला जाता है। लास्ट में फिर उसके बातें याद आता है कि नहीं, एक बार छू के देख लेना है। सांप बहुत दूर निकला हुआ रहता है, उसके पास सिर्फ एक रहता है, पूंछड़ी बचा हुआ। उसने सोचा इसी पूंछड़ी को छू के देखते हैं। वो बड़े साहस के साथ उस पूंछड़ी को टच करता है। जैसे ही टच करता है वो पूंछड़ी वहां से कट जाता है। जैसे ही टच करता है पूंछड़ी वहां से कट जाता है और वो बन जाता है सोना। जी हाँ दोस्तों, वो बन जाता है सोना। और वो सोना बनते देख के ही वो घबरा जाता है, बोलता अरे वाह ये क्या हो गया, अगर मैं पहले से ही सांप को छू दिया होता तो इतना बड़ा सांप मेरे घर के आंगन में होता, इतना बड़ा सांप सोना के रूप में होता। अरे बाप रे बाप, अब तो मैं छू भी नहीं सकता हूं, वो तो निकल गया। अब वो टच तो किया लेकिन छोटा सा पूंछड़ी। ऐसा ही नेटवर्क मार्केटिंग का हाल है दोस्तों। लोग समझते उस टाइम नहीं है जब किसी को समझाया जाता है, और बाद में समझते हैं तब तक वो पूंछड़ी हाथ लगता है, पहले नहीं समझ में आता है। नेटवर्क मार्केटिंग बहुत बड़ा अवसर है, लेकिन उस टाइम किसी को समझ में नहीं आता जब समझाया जाता है। और बाद में ये वो, कभी उसका दोस्त, कभी उसका पापा, उसका कभी भगना, कभी उसका मामा, साला, कभी भगना, कभी जीजा, कभी दोस्त, सभी आके उसको प्लान बताने लगते हैं। फिर बाद में उसे एक दिन समझ में आता है, और जब वो नेटवर्क मार्केटिंग करता है तब उसे समझ में आता है और उसे हाथ लगता है छोटा सा पूंछड़ी। पहले अगर वो करता, पहले वो समझ जाता तो मेरे दोस्तों उसके आंगन में बहुत बड़ा वो विशाल सोना पड़ा रहता। उसी तरह पहले आज नेटवर्क मार्केटिंग को जो समझ गया है, आज कहीं ना कहीं पाँच दस साल करने के बाद अच्छे प्लेटफॉर्म पे है। इसी तरह जो लोग को अभी भी नेटवर्क मार्केटिंग समझ में नहीं आया है उसको आज समझने की जरूरत है। वो कैसा समझते हैं पता है? वो व्यक्ति को जो है ज्योतिष ने उसे दे रखा था बर्तन। जब वो व्यक्ति के हाथ से वो सांप निकल गया तो उसने क्या किया, उसको घर बना रहा था छोटा मोटा, उसके पास पैसा नहीं था, तो बाथरूम का जो है एक गड्ढा खोद रहा था।
अब वहां से बाथरूम तो तैयार हो गया था, लेकिन उसमें पेन बैठाने के लिए बड़े बड़े बर्तन के जो साइज थे वो बिल्कुल पेन की तरह था। उसने क्या किया, दिमाग लगाया और बर्तन को बीच में छेद करके पेन जैसा बैठा के उसके बाथरूम में प्लास्टर मार दिया और उसी में बाथरूम बना दिया। अब दो तीन महीना बाद उस ज्योतिष का समय पहुंचता है, वो उसी रास्ते से गुजरता है, उसके दिमाग में रहता है कि हमने जिस लड़का से मिला था वो आदमी अमीर बन चुका होगा, वो आदमी करोड़पति बन गया होगा, उससे आज मिलते चले जाएंगे, मेरा बर्तन भी लेते जाएंगे। लेकिन आपको बता दें, वो व्यक्ति जब आया तो व्यक्ति देखा वैसे कि वैसे ही स्थिति में है। उसे पूछता है प्यार से, क्या तुम्हारे पास वो सांप नहीं आया था? बोला आया था, मैं समझ नहीं पाया, डर से वो हाथ से निकल गया। तो मेरे बर्तन कहाँ है? मैं तुम्हें बर्तन यूज करने बोला था, तुमने यूज किया? उसने बोला हाँ यूज किया ना, मेरे को पैसा नहीं था, मैंने बाथरूम में डाल दिया पेन के रूप में और प्लास्टर मार दिया। उसने बोला अरे बाप रे बाप, तुमने ऐसा क्या कर दिया? अरे यार वो सारे बर्तन मेरे सोने के थे और मैंने सोचा कम से कम तू किसी हाल में अमीर बन जाएगा, तुमने एक बर्तन को, सोने का बर्तन को भी पहचान नहीं पाया, तो बड़े अवसर को तू कैसे पहचान पाएगा? तेरे जैसा मूर्ख अगर इस धरती में रहेगा तो छोटा से छोटा और बड़े से बड़े अवसर को पहचान नहीं पाएगा। इसीलिए तू अमीर तो क्या, इसीलिए तू बड़ा आदमी नहीं बन सकता, क्योंकि तू अवसर नहीं पहचान पाता। कहते हैं ना, जिंदगी जिंदा दिली का नाम है, मुर्दा दिली का नहीं। अरे मुर्दा दिल का खाक जिया करते हैं, और आज भी कितने बेवकूफ हैं जो पानी के बदले शराब पिया करते हैं। तुम भी उसी कैटेगरी में हो। पानी जीवन है, लेकिन आज भी तू शराब समझ रखा है। उसी तरह इस बर्तन की कीमत नहीं समझा, तो उस बर्तन को तुमने बाथरूम में लगा दिया, तेरा जीवन का कल्याण कभी नहीं हो सकता। मेरे दोस्त, ऐसे ही नेटवर्क मार्केटिंग में आज किसी कंपनी में जब कोई जुड़ता है, उसकी प्रोफाइल को नहीं समझता, उसके छोटे छोटे पेज, उसके छोटे छोटे प्रोडक्ट की कीमत को नहीं समझता। बच्चे खेलते रहते हैं, उसके प्रोफाइल, उसके चिट्ठे, उसके पेज से बच्चों को लेटरिन धोते रहते हैं, लेटरिन को पोछा मारते रहते हैं, उसकी कीमत को नहीं समझते, क्योंकि वो नेटवर्क मार्केटिंग उसे मजाक लगता है मेरे दोस्तों। लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग बहुत बड़ा अवसर है एक गरीब आदमी को अमीर बनाने का। इसलिए आज इस अवसर को समझिए, नहीं तो लगेगा हाथ सिर्फ वही सांप की छोटी सी पूंछड़ी, और तब आज जिस तरह से लॉकडाउन में लोगों को सबक मिल गया, जिस तरह से आज लॉकडाउन में लोग पछता रहा है कि पार्ट टाइम भी कुछ नेटवर्क मार्केटिंग किए होते तो शायद आज मेरी हालत ये नहीं होता। इसी तरह आज एक बार आपको फिर से नेटवर्क मार्केटिंग को सबक लेने की जरूरत है, इसे समझने की जरूरत है। नेटवर्क मार्केटिंग बहुत बड़ा अवसर है तेरी जिंदगी और तेरे परिवार को बदलने का। इसलिए मेरे दोस्तों, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें और ऐसे ही रोचक वीडियो आप सभी के बीच में हम लाता रहें। धन्यवाद।